Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं टेस्टी टेस्टी पास्ता। ये मैंने अमेज़ोन से डिज़ानो का पास्ता ऑर्डर किया था। तो उसके लिए सबसे पहले पास्ता को उबालना पड़ेगा ना, मैगी नहीं है ना। इसके लिए मैंने दो गिलास पानी गर्म करने के लिए रख दिया है और इसमें एक चम्मच नमक भी डाल दिया है। चलिए अब इंतज़ार करते हैं, पानी उबल जा, पानी उबल जा, उबल गया फाइनली। अब इसमें तेल डाल दिया है जिससे पास्ता पास्ता रहे, खिचड़ी ना बन जाए। चलिए तो अब इसमें डालते हैं पास्ता। पास्ता तो उबल जाएँगे लेकिन थोड़ा टाइम भी तो लगेगा ना। चलिए टाइम बचाते हैं, इनको छोड़ देते हैं उबलने के लिए और हम हमारी वेजीज कट करने की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने लिया है प्याज, टमाटर और एक ग्रीन चिली, एक कैप्सिकम, लेकिन शूट करना भूल गई। वो क्या है ना, बाद में याद आया था ना। मैंने लिए हैं दो टमाटर और उसके साथ लिए हैं चार लहसुन की कलियाँ और इनको भी अच्छे से चॉपर में चॉप कर लिया है। आप चाहो तो मिक्सी में ग्राइंड भी कर सकते हो, वैसे भी इसमें ग्राइंड से कम ही हुआ है क्या। चलिए तो हम हमारे पास्ता भी उबल गए हैं, चेक करते हैं क्या हाल है इनका। बहुत बढ़िया हाल है। तो अब पास्ता का सारा पानी स्ट्रेन कर लेते हैं। गाइस ये मेरा न्यू चैनल है, अगर आप लोगों का प्यार मिला तो मैं ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस आपके सामने रोज़ लेकर आऊँगी। सो मैंने रख दिया है ये पैन गर्म होने के लिए। अब फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और इसमें डालते हैं दो चम्मच तेल। मैंने सरसों का तेल लिया है, कोई भी ऑयल डाल सकते हैं जो आपके घर में हो। तेल को अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद उसमें जाएगा ग्रीन चिली। ग्रीन चिली बहुत तेज़ छींट मारते हैं, इसलिए प्लीज़ सावधानी से करना। उसके बाद जाएँगे अनियन और गोल्डन ब्राउन होने तक इनको पका लेना है। वैसे प्याज और टमाटर भी क्या चीज़ है ना, हर किसी के साथ जोड़ी बनती है इनकी, चाहे मैगी हो या पास्ता, मटर पनीर हो, शाही पनीर हो या फिर हो मलाई कोफ्ता। चलिए बस करते हैं, मुंह में पानी आ जाएगा। अपने आते हैं पास्ता पर ही। इसमें हमने डाल दिया कैप्सिकम और साथ में ये टमाटर का पेस्ट। अब इनको अच्छे से पका लेना है और इसमें जाएगा टर्मरिक पाउडर, एक table spoon red chilli powder और दो टेबल स्पून धनिया पाउडर। धनिया बहुत फ़ायदा करता है, तभी तो दुगना डालते हैं। और अब मसालों को हमारे पेस्ट के साथ मिक्स कर लेते हैं। और अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ नमक। नमक के बिना तो कुछ है ही नहीं है जी। तो अब आती है टेस्ट को इंक्रीज़ करने की बारी। उसके लिए मैंने लिया ये विनग्रीन्स का pizza and pasta sauce. One tea table spoon pizza और पास्ता सॉस को अच्छे से मिक्स करेंगे और उसमें डालेंगे एक पैकेट मैजिक मसाला। मसाले की तो बात ही कुछ और है, जहाँ गिर जाए टेस्ट में धमाल मचा के रख दे और, और खाने को बना दे एकदम तीखा और चटपटा। अब इसमें हमने आधा कप पानी डाल दिया है इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए। आप अपना देख लें। और इसके बाद हमने हमारे बॉईल किए हुए पास्ता कर दिए हैं और उनको मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेना है, तभी तो पास्ता में टेस्ट आएगा ना। वाह, दिख रहा है ना एकदम डिलीशियस पास्ता। ये तो थोड़ा सा पास्ता को और चला लेते हैं जिससे पास्ता गर्म हो जाए, क्योंकि सर्दियों में तो चीज़ें बहुत जल्दी ही ठंडी हो जाती हैं। तो अब फटाफट से पास्ता को प्लेट में ले लेते हैं। And enjoy. Thanks for watching, like and subscribe.